तो आज का टॉपिक है हमारा सिंधु सभ्यता। आज हम प्राचीन इतिहास के बारे में बात करेंगे, सिंधु सभ्यता के बारे में। ये एक क्वेश्चन आंसर सेट है, इसमें आप अपनी प्रैक्टिस के अनुसार लगा सकते हैं। हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता किस काल में थी? पच्चीस सौ से सत्रह सौ पचास ईस्वी तक। देखिए मैं आपको बता दूँ कि जो भी हमारे पुराने, जो भी पुरानी अवशेष या इत्यादि प्राप्त होते हैं, उन्हें हम कार्बन डेटिंग के आधार पर उनकी आयु का पता लगाते हैं। रेडियो कार्बन कार्बन चौदह ऐसी नवीन विश्लेषण पद्धति के द्वारा सिंधु सभ्यता का सर्वमान्य तिथि 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व मानी गई है। इसके खोजकर्ता राज बहादुर दयाराम साहनी थे। सिंधु सभ्यता को प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत रखा जाता है। इस सभ्यता के मुख्य निवासी द्रविड़ एवं भूमध्य सागरीय थे, यानी इस सभ्यता में जो लोग निवास करने आए थे वो द्रविड़ से आए थे, द्रविड़ लोग थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? तो इसमें आपको मिलती हैं तीन सेकंड। ग्रीक की सभ्यता। सिंधु घाटी की सभ्यता मिस्र, मेसोपोटामिया एवं क्रीट सभ्यता की समकालीन थी। क्षेत्रफल की दृष्टि से यह भाग मिस्र, मेसोपोटामिया एवं क्रीट की अपेक्षा कहीं अधिक विस्तृत था। समकालीन विश्व की कोई अन्य सभ्यता सिंधु सभ्यता से विस्तृत नहीं थी। यानी सिंधु सभ्यता से बड़ी कोई भी सभ्यता हमारी नहीं थी। इसके सभी स्थलों से प्राप्त तत्वों में न केवल क्षमता है कि बड़ एकरूपता भी है। सुमेरिया, जो हमारे मेसोपोटामिया में पड़ता है, <clears throat> सुमेरिया में सैंधव जैसी सभ्यता के बर्तन, मोहरें तथा चूल्हे इत्यादि मिले। मिस्र में मिले आभूषण और श्रृंगार प्रसाधन सैंधव आभूषणों तथा श्रृंगार प्रसाधनों जैसे कि ही हैं। क्रीट सभ्यता में प्राप्त भी सिंधु सभ्यता के चित्रों के चित्रों के समान, मतलब इनमें हम एक दूसरे से तुलना कर रहे हैं, इसके आधार पर हम ये पता लगा सकते हैं कि ये सभ्यता इन सभ्यताओं के समकालीन थी। जब दोनों में एक जैसी चीज़ मिल रही है तो क्या मतलब है, ये क्या है, एक दूसरे के समकालीन है। इन प्रमाणों से स्पष्ट होता है कि सिंधु घाटी की सभ्यता मेसोपोटामिया, मिस्र तथा क्रीट सभ्यताओं के साथ इनका व्यापारिक संबंध था। भाई व्यापारिक संबंध होगा तभी तो एक जैसी वस्तु हमारे एक दूसरे स्थान पर प्राप्त होंगी। यहाँ बनी, दूसरे स्थान पर जाकर उन्होंने बेच दी, तीसरे स्थान पर बेच दी। इस प्रकार क्या है, जो हमारी सामग्री इत्यादि थी वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुँच गई। जबकि जो हमारी ग्रीक की सभ्यता थी उसमें ऐसा नहीं था। ग्रीक की सभ्यता के बारे में नेक्स्ट टॉपिक में कवर करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? तो ये हो गया हमारा ऑप्शन डी, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान। इन क्षेत्रों में जो थी हमारी सिंधु घाटी की सभ्यता फैली हुई थी। सिंधु सभ्यता के सर्वाधिक पश्चिमी पुरास्थल दार्स नदी के स्थान पर, जो कि हमारे बलूचिस्तान में पड़ती है, पूर्वी पुरास्थल हिंडन नदी के किनारे, आलमगीरपुर जिला मेरठ, उत्तर प्रदेश। उत्तरपुरा स्थल चिनाब नदी के तट पर जम्मू कश्मीर में व दक्षिणी गोदावरी पर अहमदाबाद महाराष्ट्र के पास जो है वहाँ पर है। सिंधु सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। अब यहाँ पर शब्द दिया सिंधु सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। सैदव सभ्यता के प्राप्त परिपक्व अवस्था वाले स्थलों में केवल छह को ही बड़े नगरों की संज्ञा दी गई। मोहनजोदड़ो हो गया नंबर एक, हड़प्पा, गढ़वाली वाला, धोलावीरा, राखीगढ़ी एवं कालीबंगन, ये हमारे छह बड़े नगर थे। अब कोई भी सभ्यता नगरीय या शहरी है तो उसमें हम कैसे अनुमान लगाएँगे? वहाँ की पचहत्तर परसेंट जो आबादी है वो क्या है, व्यापारिक इत्यादि होनी चाहिए, पचहत्तर परसेंट आबादी, उसे हम शहरीकरण में दे देते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति पश्चात हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल गुजरात में खोजे गए, गुजरात में खोजे गए हमारे। लोथल एवं सुरकोटदा सिंधु सभ्यता के बंदरगाह थे। जुते हुए खेत, नक्काशीदार ईंटों का प्रयोग कालीबंगन से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? कई बार पूछा गया है क्वेश्चन एग्जाम में। सुरकोटड़ा, सुरकोटड़ा गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। यहाँ से घोड़े के अस्थि अवशेष प्राप्त हुए हैं, परंतु सामान्यतः हड़प्पा संस्कृति में घोड़े के अस्तित्व को कोई स्वीकार नहीं किया जाता है। सिंधु घाटी स्थल, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? तो ये पड़ता है हमारा राजस्थान में। कालीबंगन राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले के एक प्राचीन एवं ऐतिहासिक स्थल है। यहाँ हड़प्पा सभ्यता के बहुत दिलचस्प और महत्वपूर्ण अवशेष मिले हैं। कालीबंगन एक छोटा सा नगर है। यहाँ एक दुर्ग मिला है प्राचीन और सरस्वती, मतलब प्राचीन द्विद्रस या सरस्वती नदी घाटी, वर्तमान में गंगा नदी, इसे हम वर्तमान में गंगा नदी के नाम से जानते हैं, का क्षेत्र में सैदव सभ्यता से प्राचीन कालीबंगन की सभ्यता का पल्लवित और पुष्पित है। कालीबंगन चार हज़ार ईसा पूर्व से अधिक प्राचीन मानी जाती है। सर्वप्रथम उन्नीस सौ बावन ईस्वी में अमलानंद घोष ने इसकी खोज की थी। बी के थापर व बी वी लाल ने उन्नीस सौ इकसठ से उनहत्तर में यहाँ का उत्खनन खनन क्रिया का कार्य किया था, जिसके द्वारा इसका पता चला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण के रूप में किया गया है? तो होता है हमारा सेलखड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? कांस्य युग। सिंधु सभ्यता को उसकी लिपि की न पढ़े जा सकने के कारण आदि ऐतिहासिक काल के अंतर्गत स्थान दिया गया है। सिंधु सभ्यता से जो लिखावट प्राप्त हुई है उससे आज तक कोई भी व्यक्ति नहीं पढ़ा पाया है, लेकिन वैज्ञानिकों का ऐसा मानना है कि आगे वाले वाले टाइम में इसे पढ़ा जा सकता है। तृतीय कांस्य काल की ताम्र पाषाणिक सभ्यता रेडियो कार्बन विश्लेषण के आधार पर पच्चीस सौ ईसा पूर्व में विद्यमान मानी जाती है, किंतु यह सभ्यता तेईस सौ पचास से सत्रह सौ पचास अर्थात पाँच सौ वर्ष तक रही।
सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का प्रमुख व्यवसाय क्या था? व्यापार। इस सभ्यता में किसानों और व्यापारियों का प्रभुत्व था, जिसके कारण इस सभ्यता को कृषि वाणिज्यिक सभ्यता के रूप में जाना जाता है। हड़प्पा सभ्यता में अनेक फ़सल की खेती होती थी, जिसमें गेहूँ और जौ प्रमुख थे। चावल का प्रमुख प्रयोग हड़प्पा काल में सीमित मात्रा में होती थी। रंगपुर और लोथल से चावल के प्रमाण मिले हैं। हड़प्पा वासी मेसोपोटामिया में व्यापार करते थे। चांदी का प्रयोग भारत में सर्वप्रथम हड़प्पा वासियों के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा वासी जो हड़प्पा सभ्यता कैसी थी? तो शहरी, मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ। हड़प्पा जो है हमारी शहरी सभ्यता थी। भारत का प्रथम नगरीकरण हड़प्पा सभ्यता द्वारा शुरुआत किया गया था। अच्छा, इसके जो भाई शहरीकरण में क्या एक और भी है, जो यहाँ के मकानों की बनावट जो थी आज के मकानों से भी कहीं अच्छी तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ ठीक ठाक थी। भारत में द्वितीय शहरीकरण गंगाधारी में छठी शताब्दी में हुआ था। वैदिक सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। शहर, देखो शहर उसे कहते हैं जहाँ पचहत्तर प्रतिशत मानव जनसंख्या गैर कृषि कार्य में संलग्न हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिंधु सभ्यता के घर किसके बनाए जाते थे? ईंट से। सिंधु घाटी के घर मुख्यतः ईंट से बनाए जाते थे। लकड़ी का प्रयोग भी घर बनाने के लिए किया जाता था। भाई किसी का ईंट का घर है तो किसी का लकड़ी का, इत्यादि घर हमारे होते थे। ईंट धूप में सुखाकर चार दो एक का रेशियो था। ईंट अनेक आकार अलग करते थे। ईंट का प्रयोग कालीबंगन में मिला है। सिंधु घाटी की सभ्यता का सबसे पूर्वी सीमा मेरठ के हिंडन नदी के का तट जो है आलमगीरपुर है, वो है सबसे पूर्वी सीमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है।